इग्नू ने जून 2022 टर्म एंड Examination के लिए असाइनमेंट सबमिशन का लास्ट डेट पांचवी बार एक्सटेंड कर दिया है, जिसके बारे में इस वीडियो में हम डिटेल में बात करेंगे। वीडियो को कंप्लीट देखिए और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि इग्नू से रिलेटेड सभी अपडेट और नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। इग्नू के तरफ से जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है वो है ये। पहले बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में। यहाँ पर जो एक इंपॉर्टेंट चीज़ बताया गया इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। और यहाँ पर आपको ये बताया गया है कि इस नोटिफिकेशन को सभी Regional Centre के नोटिस बोर्ड पर अपडेट करने के लिए बोला गया है। साथ ही में इग्नू का जो मेन वेबसाइट है वहां पर भी डिस्प्ले करने के लिए बताया गया है। इसके अलावा जितने भी Regional Centre के रीजनल डायरेक्टर है उनको ये बोला गया है कि सभी स्टडी सेंटर पर इस नोटिफिकेशन को फॉरवर्ड किया जाए। और नोटिफिकेशन को देख सकते हैं, इसको 18 जून 2022 के डेट में जारी किया गया है और यहाँ पर असिस्टेंट रजिस्ट्रार के सिग्नेचर है, यानी कि नोटिफिकेशन 100% ऑथेंटिक है। इसमें आपको ये बताया गया है कि जून 2022 टर्म एंड Examination के लिए आप अपना असाइनमेंट 30 जून 2022 तक सबमिट करवा सकते हैं। और जैसा कि मैंने आपको बताया था, लास्ट डेट को एक बार और एक्सटेंड किया जा सकता है, तो लास्ट डेट को एक्सटेंड कर दिया गया है, जिसमें आपको ये बताया गया है कि आप अपना असाइनमेंट ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन, इसके अलावा जो आपका प्रोजेक्ट रिपोर्ट है, फील्ड वर्क है, डेसिटेशन है, इंटर्नशिप है, ये आप 30 जून तक सबमिट करवा सकते हैं। और अब बात करते हैं कि ये नोटिफिकेशन आया कहाँ से है, क्योंकि अगर आप इग्नू के मेन वेबसाइट पर आएंगे तो यहाँ पर ये नोटिफिकेशन आपको कहीं पर भी नहीं मिलेगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो इस नोटिफिकेशन को दिल्ली वन Regional Centre के ऑफिशियल Facebook पेज पर अपडेट कर दिया गया है, जिसमें आप यहाँ पर देख सकते हैं, बताया गया है कि 30 जून तक आप असाइनमेंट को सबमिट करवा सकते हैं। इसके अलावा जो शिमला Regional Centre है, इनके ऑफिशियल Twitter हैंडल पर भी इस नोटिफिकेशन को अपडेट कर दिया गया है, जिसमें यहाँ पर आपको बताया गया है कि जो आपका असाइनमेंट है वो आप 30 जून तक सबमिट करवा सकते हैं। इसके अलावा जो देहरादून Regional Centre है, इनके ऑफिशियल Twitter हैंडल पर भी अपडेट कर दिया गया है, जिसमें आपको बताया गया है कि 30 जून तक आप असाइनमेंट को सबमिट करवा सकते हैं। और जैसा कि इस नोटिफिकेशन में बताया गया है, यहाँ पर आप नीचे करेंगे कि इस नोटिफिकेशन को बहुत ही जल्द, यानी कि बताया गया है कि सभी Regional Centre पर अपडेट करने के लिए, तो बहुत ही जल्द इसको अपडेट कर दिया जाएगा। आज वैसे भी हॉलीडे है और कल भी हॉलीडे है, तो ज़्यादातर Regional Centre बंद रहते हैं, तो मंडे तक जो है सभी Regional Centre के वेबसाइट पर इस नोटिफिकेशन को अपडेट कर दिया जाएगा और इग्नू के मेन वेबसाइट पर भी अपडेट कर दिया जाएगा। तो ये जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसमें आपको ये बताया गया है कि जून 2022 टर्म एंड Examination के लिए आप अपना असाइनमेंट 30 जून तक सबमिट करवा सकते हैं, तो ये सभी Regional Centre के लिए है, सभी स्टडी सेंटर के लिए है और जितने भी प्रोग्राम है सभी के लिए है, यानी कि सभी स्टूडेंट के लिए है। तो अगर अभी तक आपका असाइनमेंट नहीं बना है तो हो सकता है कि ये आपके लिए आखिरी चांस हो, नहीं बना है तो बना लेना, आपके पास जो है 30 जून तक का समय है, आप लास्ट डेट से पहले असाइनमेंट को बना करके सबमिट कर देना। और इसके बाद अब आप फिर से ये मत पूछना कि लास्ट डेट को और एक्सटेंड किया जाएगा या फिर नहीं, क्योंकि ये शायद आपके लिए आखिरी मौका है। और आपको ये नहीं पता कि असाइनमेंट आपको कहाँ पर किस मोड में सबमिट करना है, तो उसे आप इस वाले वेबसाइट पर आकर के चेक कर सकते हैं। यहाँ पर आपको सभी Regional Centre का इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा, इसका लिंक नीचे दिया गया है। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कोई क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप बता सकते हैं।